कभी कभी हाथों की लकीरों को खुद हाथों ने पकड़ रखा है कभी कभी हाथों की लकीरों को खुद हाथों ने पकड़ रखा है खुलके उड़ने का शौक मुझे भी है पर क्या करूँ घर की जिम्बेदारियों ने जकड़ रखा है कभी-कभी हम इतना डर जाते हैं कि छोटी से छोटी घटना हमें डरा जाती है इस तरह की शांती चा जाती है कि घड़ी की टिक-टिक भी मानों कोई घटना सी बन जाती है कभी-कभी मन से जादा खुशियों की चाहत होती है हमें और जब उनी खुशियों को ढूड़े निकलो तो पतानी सारी खुशियां किस कोने में समा जाती है मैंने सोचा पड़ू और किताबें और सीखू कुछ और भी पर किताबों से जादा जिन्दिगी बहुत कुछ सिखा जाती है इस तरह ठकाएगी ये जिन्दगी सोचा न था हर रात आसूंओं के साथ सुलाईगी ये जिन्दगी सोचा न था कभी तूफान बन जाती है तो कभी यूही खामोश हो जाती है फिर बिन मौसम बरसाथ दिगाएगी ये जिन्दगी सोचा न था जूटे वादे करके मुझे यूँ बहलाएगी ये जिन्दिगी सोचा ना था गमों के पलों को खुशियों का बताके यूँ मेरे हाथ में थमाजाएगी ये जिन्दिगी सोचा ना था कहती है मुझसे क्या रखा है खेल खेलने में हार जीत के अलावा हमेशा कहती है मुझसे क्या रखा है खेल खेलने में हार जीत के अलावा और खुदी यूँ खेल खेल जाएगी ये जिन्दगी सोचा ना था एक दिन मैंने कहा आ जिन्दगी बैठ पास मेरे तू भी तो ठग गई होगी मुझे भगाते भगाते उसने धीरे से कहा तू भी रुकमत अभी तो और भगाएगी ये जिन्दगी सोचा ना था जहां डगर है वहां मन्जिल नहीं खुद पर है विश्वास मन्जिल को पाना मन्जिल के लिए होसलों का पुल है बनाना लाख मुसीबत आएंगी हर एक को समाल लूँगी किसी भी परिस्तिती में हार कभी न मानूँगी आज तकलीफे बहुत हैं कल काम्या भी बड़ी होगी आज जिन्दगी कुछ और हैं कल जिन्दगी कुछ और होगी गिरूंगी उठूंगी ना कभी ठकूंगी रोने से मन होता है हलका तो अकेले रो भी लिया करूँगी पर सब को हसाऊँगी जिन्दगी के दुख में जादा तर मस्कुराऊँगी होसलों के पंकों के साथ एक दिन मैं भी वड़ जाऊँगी कुछ लमहे पन्नों में कैद हुए है कुछ कहानी, कुछ कविता, तो कुछ गजल हुए है कहानी में बचपन से बुढ़ापी तक का सफर है कविता और गजल में यूँ छोटी-छोटी बातों की खबर है इन पन्नों के हर एक शब्द को कुछ ना कुछ तो मतलब है तभी तो एक लेखक को इने लिखने की तलब है कैद कर देता है वो अपने जजबातों को इन पन्नों में शलता है जो उसके जीवन में या देखा हो राग के सपने में पढ़ता है जब कोई इन पन्नों को ये पन्ने उसके दिल को चुए है कुछ लंभे पन्नों में कैद हुए है इन पन्नों को पढ़कर कोई मुश्कोराए है तो कोई रोए है कुछ लंभे पन्नों में कैद हुए है बन रही हूँ खुद से ही खानदान की समारी नहीं हूँ मैं बाजिव है आपका गलत समझना मगर किसमत की मारी नहीं हूँ मैं बेशक मात खाई है मैदान जिन्दिगी में मैंने पर मुश्किलों से कह दो अभी तक हारी नहीं हूँ मैं छोटी थी जब मैं मैंने पापा से कुछ पैसे मांग लिये बिना गिने मेरे हाथ में थमा दिये कुछ से बहुत जादा थे मैंने पापा की तरफ देखा तो धीरे से मुस्कुरा रहे थे एक दिन मैंने मेरे कान की बाली खो गई थी पता नहीं कैसे इस बात की खबर मेरे पापा को मनी मन हो गई थी पापा हमसे दिन में दूर रहा करते हैं लेकिन हमारे मन की हर एक परिशानी को मन से समझ जाया करते हैं एक खिलोना मांग थी थी मैं पापा खिलोना से मेरा कमरा भर जाते थे फिर पता नहीं क्यों पापा कई तिनों तक पैदल आफिस ही जाते थे एक दिन अपने पसंद की ड्रेस मांग ली तो लिफाफे में ड्रेस के साथ एक सुन्दर सा गहना था लेकिन पता नहीं क्यों पापा ने उस दिवाली पुराना कुरता ही पहना था पापा थोड़े ही हैं वो जादू कर हैं एक मांगो हजार दे जाते हैं हर महीने घर के लिए खुशुआ की तनखालाते हैं कोई तो बताए यार ये पापा किस दुनिया से आते हैं हर बार जिंदगी मुझे हराना चाती थी मैंने भी ठान रखी थी जीतने की जिंदगी मुझे आगे भी हराएगी ये उसकी ख्वाहिश है पर उसे गया पता उसकी ख्वाहिश के पीछे भी मेरी जीत की साजिश है